हेलो दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं global conflict. दोस्तों, कुछ दिन पहले मैं एक वीडियो में आप लोगों को बताया था कि इंडिया और इसराइल के बीच में आयरन डोम मिसाइलों को लेके क्या समझौता हुआ था, और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसराइल का ही बनाया हुआ दो अलग एयर डिफेंस सिस्टमों के बारे में बताऊंगा और ये air defence system David Sling और Arrow 3 missile को लेके है। दोस्तों, वीडियो का टोटल दो पार्ट रहेगा, जिनमें सबसे पहले मैं david sling के बारे में बताऊंगा, जबकि आखिरी पार्ट में बताऊंगा कि क्या इंडिया और इसराइल के बीच में Arrow 3 मिसाइलों को लेके हाल ही में कुछ समझौता हुआ। और दोस्तों, इसे जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए। दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि एयर डिफेंस सिस्टमों के मामले में अगर कोई देश सबसे आगे है तो वो है इसराइल, क्योंकि इसराइल खाली एयर डिफेंस सिस्टमों को बनाया नहीं बल्कि आए दिन इसे दुश्मन के मिसाइलों के खिलाफ अपने सुरक्षा के लिए इस्तेमाल भी करता रहता है। बीते कई सालों से इसराइल के ऊपर आए दिन ऐसे मिसाइलों का हमला होता रहता है, जिससे इसराइल अपने आप को सुरक्षित अगर रख पाया है तो उसके पीछे इसराइल द्वारा बनाया हुआ ये एयर डिफेंस सिस्टम ही है। दोस्तों, इसराइल के पास फुल प्रूफ एयर डिफेंस सिस्टमों के लिस्ट में Arrow 2, Arrow 3, Iron Dome, Iron Beam, Barak 8 और david sling नामक एयर डिफेंस सिस्टम है, जिसमें david sling या मैजिक वांड एक बहुत ही अत्याधुनिक एयर डिफेंस सिस्टम है। इसे 2017 में ऑपरेशनली इजरायली डिफेंस फोर्सेज में एयर डिफेंस सिस्टम के हिसाब से जोड़ा गया था। इसे इसराइल के company Rafael air defence system और अमेरिकी कंपनी रेथियॉन के द्वारा बनाया गया है और इसे बनाने का मेन पर्पज था 40 किलोमीटर से लेकर 300 किलोमीटर रेंज के अंदर दुश्मनों के प्लेन, ड्रोन और टैक्टिकल बैलिस्टिक मिसाइल के साथ साथ मीडियम और लॉन्ग रेंज का रॉकेट और क्रूज मिसाइलों को मार गिराना। इसके अलावा david sling मिसाइलों के द्वारा इसराइल में इस्तेमाल होने वाला अमेरिकी M I M twenty three Hawk और M I M one zero four Patriot missile सिस्टमों को भी रिप्लेस किया जाना था। दोस्तों, इन सिस्टमों को जब डेवलप किया जा रहा था तो सबसे ज्यादा फोकस रखा गया रशिया का इस्कैंडर और चाइना का डी एफ फिफ्टीन मिसाइलों के ऊपर। दोस्तों, ये दोनों मिसाइल ही शॉर्ट रेंज के टैक्टिकल मिसाइल है और दोनों मिसाइल ही लो फ्लाई कर सकता है और इस तरीके का मिसाइल इसराइल के दुश्मन देशों के हाथ में भी लग सकता है बोल के इसराइल के तरफ से इन मिसाइलों को काउंटर करने के लिए अपने एयर डिफेंस सिस्टमों को फुल प्रूफ बनाया गया। 2017 में इन मिसाइलों को इसराइल के बेड़े में शामिल करने के बाद 2018 में ही मिसाइलों को एक रियल थ्रेट का सामना करना पड़ा। जब सीरिया में गृह युद्ध चल रहा था तब सीरिया के तरफ से दो रशियन मेड O T R twenty one मिसाइलों को इसराइल की तरफ दागा गया था, जिनमें से एक मिसाइल को david sling द्वारा इसराइल के बॉर्डर में ही न्यूट्रलाइज कर दिया गया था, जबकि दूसरा मिसाइल के बारे में तब कुछ जानकारी नहीं मिला। लेकिन 2019 में चाइनीज मीडिया में रिपोर्ट किया गया कि इस मिसाइल को रशिया द्वारा ही कैप्चर कर लिया गया था। दोस्तों, इसके अलावा आपको सुन के हैरानी होगा कि david sling मिसाइल को लेके भी 2010 में भारत का नाम जोड़ा गया था, जब इसराइल के राफेल एडवांस डिफेंस सिस्टम के प्रेसिडेंट लोवर ड्रॉरिर के तरफ से खुलासा किया गया था कि इसराइल द्वारा भारत को डेविल स्ट्रिंग मिसाइलों का ऑफर किया गया है। दोस्तों, ये वही समय है जब इंडिया द्वारा एयर डिफेंस सिस्टमों को खरीदने के लिए प्रयास चलाया जा रहा था और कई सारे देशों के साथ एयर डिफेंस सिस्टमों को लेकर बातचीत भी चल रहा था, पर क्यों भारत की तरफ से डेविल स्ट्रिंग मिसाइलों को लेकर कोई पॉजिटिव जवाब नहीं दिया गया, इसे भी मैं आगे बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, अब जानते हैं कि इंडिया और इसराइल के बीच में Arrow 3 missile या फिर एरो सीरीज के मिसाइल को लेके क्या कोई समझौता हुआ है और क्या इंडिया इन मिसाइलों को भी अपने बेड़े में शामिल करने जा रहा है। कल के दिन ही आप लोग मीडिया में सुने थे कि इंडिया के कोई बहुत ही करीबी दोस्त देश के तरफ से इंडिया को कोई एयर डिफेंस सिस्टमों का डिलीवरी किया जाएगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये करीबी देश और कोई नहीं बल्कि इसराइल है। पर ये मिसाइल ना ही Arrow 3 है और ना ही डेविल स्लिंग है, बल्कि ये मिसाइल बराक 8 मिसाइल है। पर फिर भी इस न्यूज के साथ Arrow 3 और डेविल स्लिंग मिसाइलों को क्यों जोड़ा जा रहा है? दोस्तों, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ा इतिहास है। जब एक समय इंडिया की तरफ से इन मिसाइलों को खरीदने का प्रयास किया गया था, पर एक देश द्वारा इसे रोक दिया गया और फाइनली इंडिया इन मिसाइलों को इसराइल से हासिल नहीं कर पाया। दोस्तों, एरो सीरीज के मिसाइलों को अगर देखें तो ये भी डेविल स्लिंग जैसे ही एक एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम है, लेकिन डेविल स्लिंग जैसे इसका रेंज इतना ज्यादा नहीं। सन 2000 से ही इसराइल के डिफेंस फोर्सेस के अंदर एरो सीरीज के मिसाइल ऑपरेशनल है और इसका सबसे आधुनिक मिसाइल है Arrow 3 और इसे 2017 में इसराइल के डिफेंस फोर्सेस में ऑपरेशनली शामिल किया गया। दोस्तों, Arrow 3 मिसाइलों का रेंज 50 से 150 किलोमीटर तक माना जाता है और ये भी ballistic missile, cruise missile, helicopter, unmanned aerial vehicle, rocket और फाइटर एयरक्राफ्टों को इंटरसेप्ट करके मार गिरा सकता है। इन मिसाइलों का इतिहास डेविल स्लिंग मिसाइलों से काफी ज्यादा है क्योंकि ये लगभग दो दशक तक इजरायली डिफेंस फोर्सेज में ऑपरेशनल है। पर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसके साथ भारत का क्या रिश्ता है उसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों, एक समय था जब भारत की तरफ से इन मिसाइलों को खरीदने के लिए बहुत ज्यादा प्रयास किया गया था और ये समय कारगिल के लड़ाई के बाद से ही बनना शुरू हुआ और 2010 तक भारत और इसराइल के बीच में एयर डिफेंस सिस्टमों को लेकर कई दौरों का बातचीत भी चला। कारगिल के लड़ाई के समय में आप सब लोगों को पता ही होगा कि किस तरीके से पाकिस्तान द्वारा भारत के ऊपर परमाणु हमले का धमकी दिया जा रहा था और ऐसे ही धमकी से निपटने के लिए भारत को डेस्परेटली बहुत ज्यादा जरूरत था इस तरीके का कोई फुल प्रूफ एयर डिफेंस सिस्टमों का। दोस्तों, 1999 से 2002 तक इंडिया और इसराइल के बीच में ओपनली एरो मिसाइल सिस्टम को लेकर बातचीत चला और इंडिया के द्वारा Arrow 2 missile को खरीदने के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्ट दिखाया गया। पर 2002 में इस डील के बीच में आया अमेरिका। 2002 में ही अमेरिका द्वारा इसराइल को इन मिसाइलों को बेचने के लिए रोक लगा दिया गया और भारत की तरफ से फुल प्रूफ एक ऐसा सिस्टम मिलना लगभग नामुमकिन बन गया। पर दोस्तों, इसके रोक लगाने के पीछे अमेरिका का असल इंटरेस्ट था अपना खुद का बनाया हुआ पेट्रियट और थार्ड मिसाइल डिफेंस सिस्टमों को बेचना। तब से ही अमेरिका द्वारा भारत को थार्ड और पेट्रियट मिसाइल सिस्टम बेचने का प्रयास किया जा रहा है, लेकिन इंडिया द्वारा अब तक थार्ड या पेट्रियट मिसाइल सिस्टमों को लेकर ऐसा कोई भी समझौता नहीं हुआ है जिससे आने वाले समय में ये सिस्टम भारत में शामिल हो। दोस्तों, अमेरिका की तरफ से इसराइल के ऊपर रोक लगाने के पीछे सबसे बड़ा कारण यह है कि एरो मिसाइल डिफेंस सिस्टमों को डेवलप करने के लिए अमेरिकी कंपनी बोइंग के तरफ से भी Israeli company Israeli aerospace industry को मदद किया गया था। और दोस्तों, अमेरिका की तरफ से ना करने के बाद इसराइल किसी भी तरीके से भारत को यह सिस्टम नहीं दे सकता था। पर इसराइल द्वारा पक्का दोस्ती निभाते हुए भारत को 2005 में ग्रीन पाइन रडार सिस्टम दिया गया, जो Israel के एरो एयर डिफेंस सिस्टम का एक प्रमुख हिस्सा है और इसे इसराइल की तरफ से संपूर्ण इंडिजीनियस तरीके से बनाया गया है बोल के इंडिया के लिए ये सिस्टम खरीदना कोई भी मुश्किल नहीं बना। और इंडिया आज इस सिस्टमों का इस्तेमाल करके अपना खुद का लॉन्ग रेंज रडार भी बना रहा है और एयर डिफेंस सिस्टमों को भी बना चुका है। दोस्तों, अमेरिका ही वही कारण था जो 2010 में इंडिया और इसराइल के बीच में डेविड स्लिंग मिसाइलों को लेकर भी बाधा बना था, क्योंकि डेविड स्लिंग मिसाइल के डेवलपमेंट में अमेरिकी कंपनी रेथियॉन का हाथ है और इसीलिए अमेरिका इसके ऊपर भी रोक लगा सकता है। और दोस्तों, इंडिया द्वारा जब इन सिस्टमों को खरीदने में नाकामयाबी मिला तो इंडिया फाइनली एक और सिस्टम मतलब रशिया से एस फोर हंड्रेड सिस्टम खरीदारी की तरफ आगे बढ़ा। दोस्तों, पर 2011 में एक रिपोर्ट ऐसा भी आया था जिसमें इस बात का जिक्र किया गया कि इंडिया और इसराइल के बीच में एरो टू मिसाइलों को लेके शायद कोई बातचीत हो रहा है, लेकिन उसके बारे में ना ही इंडिया और ना ही इसराइल की तरफ से कोई खुलासा किया गया। तो कुल मिला के India Israel से Arrow 3 missile और डेविड स्लिंग मिसाइल खरीदने के लिए प्रयास तो कर रहा था, लेकिन अमेरिका द्वारा उसे बीच में ही रोक दिया गया था। और हाल फिलहाल में इंडिया और इसराइल के बीच में रिश्ता इतना बेहतरीन बना है कि इसराइल की तरफ से भारत को बराक एट जैसे एडवांस तरीन एयर डिफेंस सिस्टम भी दिया गया है। अगर आपको जानना है कि इंडिया और इसराइल के बीच में जो बराक एट सिस्टम का डील हुआ है और इंडिया इससे अपने आप को किस तरीके से चाइना के खिलाफ मजबूत कर पाएगा, तो कमेंट करके जरूर बताइए। और आप लोगों के कमेंट के बेस में मैं बराक एट मिसाइल और बराक एट मिसाइल के द्वारा इंडिया किस तरीके से चाइना को काउंटर कर पाएगा उसके ऊपर जरूर एक वीडियो बनाऊंगा। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्रिप्शन बटन के साइड में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।